ऑलवेज welcome साथियों, Digital class Hamesha aapke sath। Video पर कमेंट करने से पहले दोस्तों एक बार वीडियो डिस्क्रिप्शन अवश्य चेक कर लें, शायद आपके कुछ सवालों का जवाब मिल जाए। पिछली वीडियो में दोस्तों हमने uniformly varying load की ये कैलकुलेशन की है, जो कि एक तरह से डायरेक्ट है और पैराबोला ड्रॉ करने की शॉर्ट टेक्निक है। आप इस रिलेशन से पैराबोला ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पर ए पॉइंट पर x बराबर जीरो है क्योंकि डिस्टेंस ए से ली जा रही है और x बराबर एल दूसरा फ्री एंड है दोस्तों। इस प्रकार दोस्तों आप इससे आसानी से और बहुत जल्दी पैराबोला ड्रॉ कर सकते हैं। अब आप चाहते हैं कि क्रॉस सेक्शन पर आप कैलकुलेशन कर कर बताएँ, तो हम इस वीडियो में आपके लिए क्रॉस सेक्शन के लिए ये पैराबोला ड्रॉ करेंगे दोस्तों। और क्रॉस सेक्शन जो एक्स एक्स डैश लिया है डी ई पॉइंट पर, इस पर कैलकुलेशन करने के लिए चलते हैं दूसरी स्लाइड पर या नेक्स्ट पेज पर। इस प्रकार दोस्तों shear force cross section method ये वही है दोस्तों जो आप चाहते हैं। Shear force at point A बराबर पॉइंट ए पर दोस्तों, या फिर R A V reaction force है दोस्तों, जो वर्टिकल रिएक्शन फोर्स है ए पॉइंट पर दोस्तों वो डब्ल्यू एल बटे टू के बराबर होगा, क्योंकि जितना लोड लगेगा दोस्तों हमने पिछली वीडियो में भी काउंट कर लिया था, जितना लोड है दोस्तों उस बीम पर वही इस पर लोड लगेगा, तो ये शेयर फोर्स इस रिएक्शन फोर्स के बराबर होगा दोस्तों। इस प्रकार यदि आपको अब cross section X X dash पर शेयर फोर्स निकालना हो तो दोस्तों हम शेयर फोर्स क्या होता है, जैसा कि हम पिछली वीडियो में जान चुके हैं शेयर फोर्स की जो परिभाषा है दोस्तों, उस कॉन्सेप्ट से शेयर फोर्स या तो लेफ्ट हैंड साइड या फिर राइट हैंड साइड में क्रॉस सेक्शन होता है दोस्तों, उसके सभी वर्टिकल लोडों का सम होता है दोस्तों। इस प्रकार अब हम एक्स एक्स डैश पर निकालेंगे दोस्तों। राइट हैंड साइड में दोस्तों समलम चतुर्भुज है, उसकी बजाय हम लेफ्ट हैंड साइड में जो कि ट्राइंगल है दोस्तों, त्रिभुज है, जैसा हम लोड निकालते आ रहे हैं उसी साइड में लेकर लोड निकालते हैं दोस्तों, उस ट्राइंगल पर कैलकुलेशन करते हैं। उसके लिए चलिए डायग्राम पे चलते हैं। इस पे आप समझ सकते हैं दोस्तों, ये ए बी, ए और बी बीम है, ये जिसका पॉइंट फिक्स है, बी फ्री एंड है दोस्तों। इस पर W newton per metre intensity का लोड लग रहा है। अब इस पर दोस्तों हमने क्रॉस सेक्शन ले लिया है डी ई जो कि एक्स एक्स डैश है, इस पर दोस्तों लोड लग रहा है। अब इसको काउंट करने के लिए हम या तो इस जो क्रॉस सेक्शन है इसके लेफ्ट हैंड साइड में बलों का अध्ययन करेंगे या फिर राइट हैंड साइड में दोस्तों। राइट हैंड साइड में चतुर्भुज है और लेफ्ट हैंड साइड में ट्राइंगल है दोस्तों, जैसा कि अब पीछे बताया है। तो इस ट्राइंगल से कैलकुलेशन करते हैं दोस्तों, ए से फ्रॉम पॉइंट ए से एक्स डिस्टेंस पर दोस्तों हम ये क्रॉस सेक्शन ले लेते हैं। अब इस पर कैलकुलेशन करते हैं। इस पर दोस्तों अब कैलकुलेशन करते हैं तो हमें जो आर ए दोस्तों ये इस क्रॉस सेक्शन के सापेक्ष क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूवमेंट देगा दोस्तों, और जबकि ये लोड है जो कि ट्रायंगल लोडिंग है दोस्तों, ये एक्स बाई थ्री पर लगेगी, ई से एक्स बाई थ्री डिस्टेंस पर नीचे की तरफ लगेगी, अतः ये नेगेटिव लोडिंग आएगी दोस्तों। इस प्रकार हम शेयर फोर्स कैलकुलेशन ले, ये एक्सप्रेशन मिली है दोस्तों हमें डब्लू, ये शेयर फोर्स एक्स एक्स या शेयर फोर्स ई पर डब्ल्यू एल बटे टू माइनस ये डब्ल्यू एल बटे टू प्लस इसलिए दोस्तों क्योंकि अपवर्ड डायरेक्शन में और ये माइनस एक बटे दो X into W into X बटे एल, ये दोस्तों नीचे को लोड लगेगा, इसलिए ये नेगेटिव लोडिंग है दोस्तों। इस प्रकार एंटी क्लॉकवाइज है तो ये इसको आगे सॉल्व करते हैं, डब्ल्यू एल बटे two minus one upon two into W into X square बटे एल, ये दोस्तों एक्सप्रेशन मिलती है हमको इस शेयर फोर्स के लिए। अब इसी एक्सप्रेशन का दोस्तों हम डबल डिफरेंशिएशन करते हैं या डबल डेरिवेटिव होगा दोस्तों इसका, जो जीरो से यदि बड़ा होगा तो कॉनकेव अप पैराबोला बनेगा, यदि ये दोस्तों इसका डिफरेंशिएशन जीरो से कम होगा या नेगेटिव होगा तो इसका दोस्तों कॉनकेव डाउन पैराबोला बनेगा। इसी प्रकार दोस्तों हम बेंडिंग मोमेंट के लिए कैलकुलेशन करते हैं। ये हमने निकाल लिया, ये नोट वही है दोस्तों जो मैं बता रहा था आपको। पहले बेंडिंग मोमेंट पढ़ लेते हैं। Bending moment section X X पर निकालेंगे। बेंडिंग मोमेंट दोस्तों, बेंडिंग मोमेंट ई के सापेक्ष निकाला है यहाँ, यदि आप चाहें ई के सापेक्ष भी निकाल सकते हैं और ए के सापेक्ष भी निकाल सकते हैं। इसमें ई के लिए निकाल के दिखाया दोस्तों, ई पे आप किस तरह बेंडिंग मोमेंट निकाल सकते हैं। एंड जो कि दोस्तों ए है उसका पॉइंट फिक्स है, उस पर ही बेंडिंग मोमेंट निकाला जाएगा फाइनली, क्योंकि लोड लगेगा तो ए पॉइंट पर ही रिएक्शन आएगी दोस्तों उस बेंडिंग मोमेंट की। मगर आप चाहें तो ई पर भी निकाल सकते हैं, कैसे इसमें आप देख सकते हैं। और ए पे हमने पिछली वीडियो में निकाला था दोस्तों, इधर ए पर निकाला है एक ई के सापेक्ष बेंडिंग मोमेंट। अब इसमें ई के सापेक्ष में दोस्तों जब डब्ल्यू एल लोड लग रहा है ए पॉइंट पर, डब्ल्यू एल बटे टू इंटू इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी होगी दोस्तों, एक्स, ये इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस इससे गुना कर दिया, अपवर्ड डायरेक्शन में है। अब इस प्रकार दोस्तों आप डायग्राम में फिर से देखते हैं, यहाँ आप समझ सकते हैं दोस्तों ई के सापेक्ष बेंडिंग मोमेंट निकाला जा रहा है। तो दोस्तों ये आर ए अपवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है और ये जो ट्रायंगल लोडिंग है नीचे को लोडिंग लग रही है दोस्तों निचली साइड में, इसलिए इनको कैलकुलेट किया जा रहा है। इनकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस दोस्तों आर ए की एक्स है और दोस्तों जो इसकी लोडिंग है ट्रायंगल की एक्स बाई थ्री है। जो लोड दोस्तों इस बीम को सैगिंग देगा उसे पॉजिटिव, जो दोस्तों हॉगिंग दे रहा है वो नेगेटिव काउंट किया जा रहा है। इस प्रकार आर ए इसको दोस्तों सैगिंग देगा और ये जो ट्रायंगल लोडिंग है एक्स बाई थ्री पॉइंट पर लगेगी। ए पॉइंट से टू एक्स बटे थ्री या ई पॉइंट से ली जाए तो एक्स बाई थ्री डिस्टेंस पर लोडिंग लगेगी दोस्तों, ये इसको हॉगिंग देगी। इस प्रकार इसको नेगेटिव वैल्यू ली गई है। अब दोस्तों ये नेगेटिव वैल्यू इसलिए ली गई है क्योंकि ये हॉगिंग देगा। तो अब ये फोर्स दोस्तों ट्रायंगल लोडिंग है जो कि एक बटे दो गुना एक्स गुना डब्लू गुना एक्स बटे एल है दोस्तों, ये एक फोर्स है और इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस ई तक, उस पॉइंट से ई तक डिस्टेंस है एक्स बाई थ्री। इस प्रकार दोस्तों इसको आगे सॉल्व किया गया है तो हमें डब्ल्यू एल एक्स बटे two minus one upon two into W into X cube बटे सिक्स एल मिलता है। If x बराबर zero then bending moment will be zero, क्योंकि हम जीरो डाल देंगे इस समीकरण में सभी जीरो हो जाएगा दोस्तों। और यदि हम एक्स बराबर एल डालते हैं, जब बेंडिंग मोमेंट हमें इस प्रकार सॉल्व करते जाते हैं, डब्ल्यू एल स्क्वायर बटे two minus W L cube बटे सिक्स एल, इसको आगे सॉल्व करेंगे W L square divided by two minus W L square बटे सिक्स दोस्तों। इस प्रकार इसको और आगे सॉल्व करेंगे तो इनका एलसीएम ले लिया सिक्स, तो दोस्तों आगे हमको टू डबल एल स्क्वायर बटे सिक्स मिलता है, दो से छः को काट दिया है तो डबल एल स्क्वायर बटे थ्री मिलता है दोस्तों। इस प्रकार हमें ई पर बेंडिंग मोमेंट मिलता है। नेगेटिव होगा दोस्तों क्योंकि फाइनली लेना तो हमें वही है जो आपको हॉगिंग दे रहा है या सैगिंग दे रहा है बीम में। अब इस पॉइंट पर तो हॉगिंग सैगिंग मिलेगी नहीं, ई पर मिलेगी ए पर ही, क्योंकि वहीं से फिक्स है, बीम ऊपर नीचे वहीं झुकेगी। तो इस प्रकार दोस्तों फाइनली ये हॉगिंग नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट प्राप्त होता है हमें। अब इसका जो दोस्तों फर्स्ट जो एक्सप्रेशन है इसमें लास्ट लास्ट में देखेंगे राइट हैंड साइड में ऊपर ऊपर डब्ल्यू एल एक्स बटे two minus one upon two into W X cube बटे सिक्स एल, ये इसका दोस्तों डबल डेरिवेटिव करेंगे या डबल डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये नेगेटिव आएगा दोस्तों, इसलिए इसका जो पैराबोला बनेगा बेंडिंग मोमेंट का वो कॉनकेव डाउन बनेगा। इस प्रकार दोस्तों हमने लगभग तीन मेथड आपको पैराबोला ड्रा करने के बता दिए हैं, इस वीडियो में आप देख सकते हैं और इससे पिछली वीडियो में भी आप समझ सकते हैं। जिस प्रकार आप चाहें किसी प्रकार पहला पैराबोला ड्रॉ कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। फिर भी यदि कोई समस्या आती है तो आप हमसे कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं। जो दोस्त हमारे इस प्रोवाइड कराए जा रहे कंटेंट की फ़ीस देने में समर्थ है वो हमें हमारे दिए हुए नंबर पर पेमेंट कर सकता है। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है दोस्तों और इस पर आप पेमेंट कर सकते हैं, यूपीआई और एट पेटीएम लगाकर किसी पर भी कर सकते हैं, कांटेक्ट भी कर सकते हैं किसी भी समस्या से। जो दोस्त पेमेंट नहीं कर सकते लाइक शेयर कर कर भी हमें सपोर्ट कर सकते हैं। वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।